समाजवाजीर पार्टी के उमिद्वारों के लिस्ट में मुसल्मानों और यादों के अलावा गेर यादा OBC को भी साथने की कोशिश होई और इसके तहर अखलेश ने इस बार 66 OBC प्रत्याश्यों को मैदान में उता रहा है आशा में अलेघ्रा Cabinet कि स्माजवाजवाजिड्यों को. मांधारी से अगर विजय किसी करने जा लही है, तो समाजवाजवाजियों के लगताए मुज़नी ने अन्याट है इस बार के चुनाओं को लेकर अखलेश यादव का जोश हाई है उन्हें सरकार बंती दिख रही है लेकिन सवाल है कैसे जानकारों की राए में अखलेश के इस आदम विश्वास की सबसे बड़ी वज़ा वो छोटे दल हैं जिनके बलबूते ही बीजेपी ने अखलेश के दोबार मुख्यमंत्री बनने के सपने को चकना चूर किया था इस बार अखलेश इन ही छोटे छोटे दलों को साथ लेकर उत्तर परदेश की सत्था में वापस लोटने का मौका तलाश रही है जिसके लिए उन्होंने गैर यादव OBC पर दाउं खेला है समाजवादी पार्टी के प्रतियाशियों की पहली लिस्ट में यादव और मुस्रीमों से ज्यादा गैर यादव OBC को जगह मिली है पार्टी का फोकस इस बार गैर यादव OBC पर कितना ज्यादा है उसे इसी बात से समझा जा सकता है कि सपाने 169 में से 64 OBC प्रतियाशियों को टिकट दिये है वही SP कैटेग्री के 31 उमिदवारों को मैदान में उतारा है इसके अलावा 8 वैशे, 7 ठाकुर और 9 ब्राहमन प्रतियाशियों उतारे है समाजवादी पार्टी ने 2022 के विधानसवा चुनाओं के लिए कई पार्टियों से हात मिलाया है इसमें रास्टिय लोगदल, सुहिल देव भार्तिय समाजपार्टी, प्रगतिशेल समाजवादी पार्टी, NCP, जनवादी पार्टी और अपना दल प्रमुक हैं इस बार अखलेश ने पूर्वांचल से लेकर परश्चिमी यूपी तक बीजेपी की घेराबंदी के लिए छोटे-छोटे सहयोगियों को जुटाया है और वो उन्हें अपने पाले में करने के लिए काफी महतु भी दे रही हैं ये तस्वीर इस बात के मिसाल है जिसमें इस समाजवादी पार्टी के सहयोगी दलों की बैठक में अनुप्रिया पटेल की मां कृष्णा पटेल सेंटरल कुरसी पर बैठी नज़राई अखलेश यादव टेबल कॉनफरेंस के दोरान खुद मुख्य कुरसी पर नहीं बैठे बलकि उन्होंने अपना दल की अध्यक्ष कृष्णा पटेल को सम्मान दिया टिकट बटवारे में भी छोटे दलों को महत्व दिया गया है सपाने छोटे दलों को अपना चुनाव चिन दिया है इन में प्रसपा प्रमुक शिपाल यादव के साथ ही महान दल भी शामिल है। महान दल के प्रमुक केशो देव मौरी की बेटी सुमन मौरी फरुखाबाद से सपा के चुनाव चेन पर चुनाव लड़ेंगी। इस तरह बैठक से टिकट बांटने तक में मिल रहें महतु से अ प्रस्टिये लोग दल को साथ लेकर अपने मोर्चे को मजबूत बनाया है। परश्ची में उत्तर प्रदेश को किसान बहुल माना जाता है। आरेली से गठबंधन के बाद अकलेश को परश्ची में बढ़त मिलने की उमीद है। 20% जाट और 30-40% मुसल्मान अकेले बीजेपी को नुकसान पहुचाने के लिए काफी है। समाजवादी पार्टी का कहना है कि उसने इस बार एक एक सीट पर जाती और धर्म के समेकर्ण को देखते हुए प्रतियाशी उतारे हैं। पार्टी का लक्षे 400 सीट है। लेकिन अकलेश अपने मकसद में कितने कामियाब होंगे ये तो 10 मार्च को ही पता चलेगा। कुमार अभिशेख लखनाओ आज तक।